चैनल hindi gk tricks. आज के इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं स्कैंडियम को, यानी pramukh tatvon की जो हमारी सीरीज चल रही है इसका ये नेक्स्ट video होने वाला है। इससे पहले के वीडियोस अगर आपने नहीं देखे, डिस्क्रिप्शन में प्ले लिस्ट का लिंक मिलेगा, क्लिक करके देख सकते हैं। स्कैंडियम का प्रतीक चिन्ह क्या होता है? एस सी होता है, ध्यान रखना है। स्कैंडियम का प्रतीक चिन्ह एस सी होता है। अगर बात करें स्कैंडियम की खोज की तो ये अठारह सौ उनासी में लॉर्ड फ्रेडरिक निल्सन ने की थी, ध्यान रखना है। नाम वैज्ञानिक का ध्यान रखना है, कब की थी? अठारह सौ उनासी में की थी, लॉर्ड फ्रेडरिक निल्सन ने की थी। बात करें इसके परमाणु क्रमांक की तो इसका परमाणु क्रमांक इक्कीस होता है। स्कैंडियम का परमाणु क्रमांक इक्कीस होता है। स्कैंडियम का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है one S two, two S two, two P six, three S two, three P six और four S two, three D one होता है। अब यहाँ पर आपको एक बात देखनी है कि स्कैंडियम का जो अंतिम इलेक्ट्रॉन है वो अंतिम कक्षा के कौन से उपकोष में गया है? डी उपकोष में गया है। तो इसलिए कितने आ, कौन से ब्लॉक का तत्व है? डी ब्लॉक का। ध्यान रखना है डी ब्लॉक का तत्व है। लेकिन अगर हम बात करें इसके पास कक्षाओं की तो मैक्सिमम जो इसके पास कक्षा है वो कितनी है? चार है। तो इसके पास कितनी कक्षाएं होती हैं? चार कक्षाएं होती हैं। तो ये डी ब्लॉक का तत्व है और इसके पास कितनी कक्षाएं होती हैं? चार कक्षाएं होती हैं। स्कैंडियम का जो परमाणु भार होता है चवालीस पॉइंट नाइन फाइव होता है परमाणु भार। तो इसको आप आ, क्या पढ़ेंगे? पैंतालीस। अगर कहीं भी न्यूमेरिकल में आपको यूज करना है इसका परमाणु भार तो फोर्टी फाइव ही आपको यूज करना है। स्कैंडियम में इक्कीस इलेक्ट्रॉन इक्कीस प्रोटॉन होते हैं क्योंकि इसके जो परमाणु संख्या वो कितनी है? इक्कीस है। अगर बात करें इसके न्यूट्रॉनों की संख्या को, देखो परमाणु भार कितना है इसका? पैंतालीस है। आप पैंतालीस में से इक्कीस माइनस करेंगे कितना बचेगा? चौबीस बचेगा। नेक्स्ट है स्कैंडियम सामान्य ताप पर क्या होता है? ठोस होता है, यानी कि सॉलिड। स्कैंडियम का जो गलनांक होता है वो पाँच सौ इकतालीस डिग्री सेल्सियस होता है, ध्यान रखना है पाँच सौ इकतालीस डिग्री सेल्सियस। ये क्या होता है? इसका गलनांक होता है। बात करें इसके क्वथनांक यानी बॉइलिंग पॉइंट की तो ये अट्ठाईस सौ छत्तीस डिग्री सेल्सियस होता है। स्कैंडियम का जो सामान्य ता, सामान्य ताप पर घनत्व होता है वो टू पॉइंट एट जीरो ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब होता है। अगर बात करें इसकी प्रथम आयनन एंथैल्पी, प्रथम आयनन एंथैल्पी क्या होती है? किसी भी तत्व की गैसीय अवस्था में उसकी अंतिम कक्षा से एक इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जो ऊर्जा दी जाती है तो ये कितनी होती है इसकी? छह सौ तैंतीस पॉइंट एक किलो जूल प्रति मोल होती है। अगर बात करें स्कैंडियम की परमाणु त्रिज्या की तो ये होती है एक सौ बासठ पिकोमीटर। ध्यान रखना एक पिकोमीटर इज इक्वल टू क्या होता है? दस की घात माइनस के बारह मीटर के होता है। हवा के संपर्क में आने पर स्कैंडियम क्या होता? इसके जो ऊपर है हल्के पीले गुलाबी रंग की परत जम जाती है, यानी जैसे ही हवा के संपर्क में आता है तो इसके ऊपर हल्के पीले गुलाबी रंग की एक परत जो है वो जम जाती है। स्कैंडियम के जो रेडियो एक्टिव आइसोटोप है, क्या नाम है इसका? स्कैंडियम फोर्टी सिक्स। इसका उपयोग तेल शोधन में ट्रेसर के रूप में होता है। ध्यान रखना है, डायरेक्टली पूछा जाएगा कि तेल शोधन में ट्रेसर के रूप में किसका उपयोग होता है, तो स्कैंडियम फोर्टी सिक्स का। और इसी का जो उपयोग है भूमिगत जो पाइपलाइन होती है ज़मीन के अंदर, उनमें लीकेज का पता लगाने के लिए भी किया जाता है। तो फ्रेंड्स इस video में इतना ही। आई होप ये video पसंद आए, इसको लाइक शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट video में।